Hello friends, welcome to master course in computer graphics. इस वीडियो में हम लोग DDA algorithm को डिटेल में समझेंगे एग्जाम्पल के जरिए। जैसा कि दोस्तों हमने प्रीवियस दो वीडियो में पहले ब्रेसनहम्स एल्गोरिथम के एग्जाम्पल के जरिए उसे डिटेल में समझा एल्गोरिथम को, और फिर दूसरे वीडियो में हमने उसके प्रूफ को समझा। मकसद ये था कि अगर कोई स्टूडेंट सिर्फ एग्जाम पर्सपेक्टिव से पढ़ना चाहता है तो पहली वीडियो बस देखे और वो समझे कि कैसे उस एल्गोरिथम को अप्लाई करना है। एक बार आप एग्जाम्पल के जरिए एल्गोरिथम को अप्लाई करना समझ जाएंगे तो आपके अंदर एक इंटरेस्ट जगेगा कि उसके प्रूफ को भी मैं समझूं, सिर्फ उन्हीं के अंदर जो चीज़ों को डीप में पढ़ना पसंद करते हैं। इसलिए दोस्तों इस वीडियो में मैं DDA algorithm को आपको तीन एग्जाम्पल के जरिए बहुत डिटेल में समझाऊंगा, और तीनों एग्जाम्पल को समझ लेने के बाद आपके अंदर जब इंटरेस्ट जगेगा कि भाई वो तीनों एग्जाम्पल में अलग अलग जो कंसेप्ट यूज हुए हैं उसका प्रूफ क्या है, तो हम लोग वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। वैसे बताना चाहूँगा जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ उसका नोट्स फ्रीली अवेलेबल है हमारे ऐप के ऊपर, जिसकी लिंक इसी के डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में पिन की गई होगी। आप उसका बेनिफिट उठा सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका बेनिफिट उठा पाए, और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए बिना समय गवाए मैं शुरू करता हूँ DDA algorithm के एक्सप्लेनेशन को। एक बार बता देना चाहूँगा इस एल्गोरिथम में एग्जैक्टली वैसा ही होगा जैसे हमें स्टार्ट और एंड पॉइंट दिया गया होगा। दोनों के बीच में पॉसिबल जो पिक्सल होंगे उन्हें हमें सिलेक्ट करना है ताकि उस लाइन को हम रिप्रेजेंट कर पाए जो उस स्टार्ट और एंड पॉइंट के बीच में ड्रॉ की जा सकती है, जैसे हम ब्रेसनहम्स एल्गोरिथम में कर रहे थे। तो आइए दोस्तों हम समझते हैं कि ये एल्गोरिथम कैसे आ, किन किन स्टेप्स का यूज करके उन दोनों स्टार्ट और एंड पॉइंट को ज्वाइन करता है, यानी उनके बीच के पिक्सल को सिलेक्ट करता है। सो let's start और अंडरस्टैंड करते हैं इस पूरे कंसेप्ट को तीन बेस्ट एग्जांपल के जरिए।
So friends, similar to Bresenham's algorithm, DDA algorithm में भी हमें स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट दिया गया होगा। सो स्टार्टिंग पॉइंट से x naught comma y naught हमें दिया है और ending point x n comma y n हमें दिया है, और इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक हमें एक लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है। तो इसके लिए जो एल्गोरिथम है और कैसे इसे अप्लाई करना है ये मैं आपको एग्जांपल के जरिए भी पूरा समझा देता हूँ। इसका प्रूफ हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बहुत डिटेल में देखेंगे और बहुत इंटरेस्टिंग एल्गोरिथम है ये, और ये सिंपल है एज कंपेयर टू अपना ब्रेसनहम्स एल्गोरिथम। सो अब यहाँ पर जैसे हमने बताया स्टार्टिंग एंड एंडिंग कोऑर्डिनेट्स आपको दिए हैं, फिर आपको दोस्तों कंप्यूट क्या करना है, स्लोप। जैसा कि आप सबको पता है कि स्टार्ट और एंड पॉइंट अगर हमें दिए हो तो स्लोप जो होता है, यहाँ पे मैं कैपिटल एम से उसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, आप स्मॉल एम भी यूज कर सकते हैं, सिंबल कुछ भी यूज करो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो slope is change in y upon change in x. तो चेंज इन वाई मतलब y-coordinate का यहाँ पर जो एंड y coordinate और स्टार्ट y-coordinate है उनका डिफरेंस, यानी y n minus y naught divided by delta x, मतलब स्टार्ट और एंड जो x-coordinates हैं ये और ये, इनका difference x n minus x naught. एक चीज याद रखिएगा कि ऊपर मैं अगर y n minus y naught कर रहा हूँ तो नीचे x n minus x naught होना चाहिए, मतलब अगर ऊपर आप ऐसे भी लिख सकते थे y naught minus y n, तो नीचे आएगा x naught minus x n. आप समझ रहे हैं, अगर ऊपर स्टार्टिंग पॉइंट लिया तो नीचे भी स्टार्टिंग पॉइंट, समझ गए। लेकिन फिलहाल हम लोग इसी कन्वेंशन को फॉलो करेंगे। तो आपको यहाँ पर ये जो न्यूमरेटर है इसे मैं कहूंगा डेल्टा वाई और जो डिनोमिनेटर है इसे हम कहेंगे डेल्टा एक्स। तो आपको डेल्टा एक्स डेल्टा वाई पहले निकालना है, फिर दोनों को डिवाइड करोगे तो आपको एम मिलेगा जो फ्रैक्शनल भी हो सकता है।
फिर स्टेप नंबर टू ये स्टेप नंबर वन था। स्टेप नंबर टू में हम डिसाइड करेंगे कितने नंबर ऑफ़ इटरेशंस लगेंगे। अगर आपको याद होगा कि ब्रेसनहम एल्गोरिथम के स्टार्टिंग में मैंने आपको बेसिक बताया था कि एक मिनट में वापस से आपको रिपीट करके दिखा देता हूँ कि हमारी जो पूरी coordinate एक्सिस थी राइट जिसको हमने पूरे पिक्सल को coordinate एक्सिस में जब मैप किया था तो मैंने आपको बताया था कि मैं एक ड्रॉ करके एग्जांपल दिखाऊँ तो आपको और बेहतर रिकॉल हो जाएगा जल्दी से राइट सो सी सो, जैसा कि मैंने आपको बताया था दोस्तों कि जैसे अगर ये एक पिक्सल है ये एक पिक्सल है ये एक पिक्सल है और ये एक पिक्सल है तो दो पिक्सल के बीच में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस का गैप वन यूनिट है और वर्टिकल डिस्टेंस का गैप वन यूनिट है। तो हमेशा वन यूनिट के डिस्टेंस पे है सब कुछ ओके तो अगर आपको कोई भी line ड्रॉ करनी है फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल line ड्रॉ करता हूँ यहाँ तक तो वो वो कितना पिक्सल आ, आगे गया? तो आप मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। मान लेते हैं यहाँ पे एक पिक्सल है यहाँ पे एक पिक्सल है और यहाँ पर एक पिक्सल है। तो क्या मैं कह सकता हूँ कि यहाँ वाले पिक्सल का जो x-coordinate होगा अगर इस वाले पिक्सल का x coordinate से फॉर एग्जांपल एक्स नॉट है तो इस वाले पिक्सल का x-coordinate जो है वो एक्स नॉट प्लस कितना होगा? जितना यूनिट डिस्टेंस पे ये सिचुएटेड है एंड पिक्सल राइट तो one then two then three then four then five तो मैं कह सकता हूँ एक्स नॉट प्लस फाइव है। तो अगर आपको ये स्टार्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट तक पहुँचना है तो आपको कितने इटरेशन में पहुँचना पड़ेगा? फाइव इटरेशन में। मतलब इसके बाद आप इस पिक्सल को ऑन करेंगे, फिर इस पिक्सल को ऑन करेंगे, फिर इस पिक्सल को, फिर इस पिक्सल को, इस पिक्सल को। जब मैं कह रहा हूँ ऑन करेंगे मतलब हम एल्गोरिथम के ज़रिए डिसाइड करेंगे कौन कौन सा पिक्सल ऑन करना है। आप समझ गए अच्छे से? ये तो मैंने हॉरिजॉन्टल के रिस्पेक्ट में बात की। मान लीजिए कि ऐसी अगर एकदम वर्टिकल लाइन हो, एकदम सीधी वर्टिकल लाइन हो राइट तो उसमें दोस्तों कितने नंबर ऑफ़ आपको स्टेप्स करने पड़ते थे? और आंसर है उसका डेल्टा वाई। मतलब आप सिंपली समझो ना कि ये एंड पॉइंट और स्टार्ट पॉइंट का सब्ट्रैक्शन क्या होगा? डेल्टा एक्स होगा, है ना? उसी तरह अगर लाइन वर्टिकल होती थी तो डेल्टा वाई होता था। तो अब यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि हमारा लाइन जो है एग्जैक्टली हॉरिजॉन्टल या एग्जैक्टली क्या हो, वर्टिकल हो। अगर लाइन स्लैंट भी है तो उस केस में हमें कितने नंबर ऑफ़ स्टेप्स जाने पड़ेंगे? तो आंसर है डेल्टा एक्स और डेल्टा वाई में से कौन बड़ा है। इसको हम एग्जांपल के ज़रिए भी समझेंगे बहुत डिटेल में, और जब मैं इसका प्रूफ बताऊँगा तो आपको समझ जाएगा कि क्यों हम मैक्सिमम का केस ले रहे हैं। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, कितने नंबर ऑफ़ स्टेप्स का मतलब है हम बीच में कितने पिक्सल्स ऑन कर रहे हैं। जैसे आपने यहाँ पर देखा कि पाँच पिक्सल के बाद हम लोग वहाँ पे पहुँचे, राइट? पाँचवें पिक्सल पे ये सिचुएटेड है, करेक्ट? स्टार्टिंग पिक्सल के बाद पांचवा पिक्सल एंड पिक्सल है, तो हमें पाँच स्टेप लगे, राइट? उसी तरह दोस्तों अगर आप कोई किसी भी पोजीशन पे अगर लाइन है, आपके किसी भी एंगल पे लाइन है, तो आप स्टार्ट पॉइंट के बाद एंड पॉइंट पे कितने इटरेशन के बाद पहुंचोगे? तो आंसर है डेल्टा एक्स और डेल्टा वाई में कौन बड़ा है, इनकी एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब मॉड नेगेटिव भी हो सकता है, हो सकता है एक्स एन छोटा हो एक्स नॉट से, मतलब नीचे की तरफ़ लाइन हो, राइट? तो उस केस में आपको यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव ध्यान नहीं देना, आप सिर्फ़ मॉड पे ध्यान दोगे। क्यों ऐसा मैं प्रूफ जब कराऊँगा तो आपको बता दूँगा। फिलहाल आपको मैंने एक छोटे से एग्जाम्पल के ज़रिए इसको समझाने की कोशिश की। तो स्टेप नंबर टू में हम नंबर ऑफ़ इटरेशंस निकाल रहे हैं, जो क्या होगा, डेल्टा एक्स और डेल्टा वाई में कौन बड़ा है, जो बड़ा होगा, फॉर एग्जांपल डेल्टा एक्स अगर बड़ा है तो steps equals to absolute delta x और steps equals to delta y, मतलब कितने स्टेप्स लगेंगे। इसके बाद स्टेप नंबर थ्री आखिरी स्टेप है जिसमें आपको यहाँ पे समझना है कि बेस्ड ऑन एम, और ये बहुत इजी एल्गोरिथम है। एक बार आपने एम देख लिया कि आपका एम क्या आया है, लेस देन वन आया, इक्वल टू वन आया कि ग्रेटर देन वन आया। ब्रेसनहेम्स में अगर आपको याद होगा पी के प्लस वन जो हम निकालते थे वो less than equal to zero, greater than equal to zero, less than zero है, उसके बेसिस पे करते थे, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों जो है हमारा वन से हो रहा है, ये आप समझिए यहाँ पे, और हम स्लोप के जरिए निकाल रहे हैं ना कि पीके वगैरह कुछ कंप्यूट कर रहे हैं। तो सिंपली स्लोप देखना है, लेस देन वन है कि इक्वल टू वन है कि ग्रेटर देन वन है, क्यों, इसके प्रूफ में आप समझ जाएंगे, अभी आप अप्लाई करना सीखिए। तो अगर दोस्तों लेस देन वन होगा तो हम बेसिकली क्या करेंगे कि जो अगला, देखो एक बात पहले आप समझो कि आप पर्टिकुलर एक पिक्सल पे भी आप खड़े हो एक्सपी कॉमा वाई पी पे, और आपको ये डिसाइड करना है नेक्स्ट कौन सा पिक्सल आपको ऑन करना है उस लाइन को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो जो अगला पिक्सल उसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं एक्ससी प्लस वन, ये बेस में इंडेक्स में पी प्लस वन है, ओके, और वाई पी प्लस वन, तो इंडेक्स में पी प्लस वन का सिंपली मतलब होता है पी के बाद अगला पॉइंट, ओके। तो एक्स पी प्लस वन की वैल्यू क्या होगी, तो ये वैल्यू होगी सिंपली प्रीवियस वाला जो एक्स पी था उसमें आप प्लस वन कर दो, ओके, और इसको राउंड ऑफ कर दो। तो फिलहाल दोस्तों राउंड ऑफ का मतलब होता है जैसे अगर सिक्स पॉइंट फाइव आंसर आ रहा है तो पॉइंट फाइव के बाद अगर जैसे आपको राउंड ऑफ का मतलब पता होगा, जैसे अगर आपका परसेंटाइल eighty five point, eighty nine point five है तो आप अपने दोस्तों को बोलते हो मेरा नाइन्टी परसेंट है, आप छुपाते हो, है ना। तो ऐसे राउंड ऑफ का मतलब होता है कि पॉइंट फाइव या उससे बड़ी कोई वैल्यू है तो आप ग्रेटेस्ट इंटीजर लोगे, ओके, मतलब उसके 89 के बाद वाला जैसे 90। तो अगर 6.5 अगर आया तो आंसर क्या होगा, 7 होगा। 6.6 आया तो आंसर क्या होगा, 7 होगा। मतलब 6.5 के बाद जो भी होगा, मतलब आप समझ गए ना अच्छे से। मतलब यहाँ पे अगर 5 और 5 से बड़ी क्वांटिटी दिख रही है तो आपको इसके बाद का ग्रेटेस्ट इंटीजर लेना है। अगर उससे छोटी दिख गया, 4 9 दिख गया तो आप क्या लोगे, 6 लोगे। तो ये राउंड ऑफ का मतलब होता है, आप मुझे लग रहा है समझ गया। तो एक्सपी में सिंपली 1 कर देना है और वाईपी में आपको एम ऐड करना है। तो आपको ये याद रखना होगा क्यों ऐसा ही हो रहा है, ये प्रूफ में आप समझेंगे, ठीक है। तो ये जो भी coordinate आएगा ये आपके नेक्स्ट पिक्सल का coordinate होगा जो आपको ऑन करना है। अगर दोस्तों एम वन हो गया तो उस केस में एक्सपी और वाईपी दोनों को सिर्फ 1 से ही इंक्रीमेंट करना है। और अगर ग्रेटर देन 1 आ गया एम का आंसर तो उस केस में दोस्तों एक्सपी जो है उसमें आप 1 बाय एम ऐड करोगे। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 1 बाय एम ऐड कर रहे हैं, यहाँ पे हम एम ऐड कर रहे थे, और वाईपी में बस प्लस वन ऐड करोगे। तो देखो आप समझिए अच्छे से, बीच वाला केस याद रखो, अगर इक्वल टू 1 है तो दोनों में 1 1 ऐड हो रहा है, इक्वल टू 1 है तो दोनों में 1 1 ऐड हो रहा है। और अगर लेस देन 1 है, अगर लेस देन 1 है तो एक्सपी में 1 ऐड हो रहा है और वाईपी में एम ऐड हो रहा है, और ग्रेटर देन अगर 1 है तो 1 बाय एम एक्सपी में ऐड हो रहा है और वाईपी में प्लस 1 ऐड हो रहा है, ठीक है। तो लेस, देखो एम आ कहाँ रहा है, बस याद रखो, एम का अगर लेस देन 1 है तो वाई में एम आएगा, ग्रेटर देन 1 है तो एक्स में एम आएगा, ग्रेटर देन के केस में 1 बाय एम ऐड हो रहा है, ठीक है।
सो, मुझे लग रहा है आपको ये अच्छे से समझा। और देखो दोस्तों आप इसको इस तरह समझ सकते हैं कि वन यहाँ पे वन बाय एम आ रहा है और यहाँ पे एम आ रहा है तो कैसे याद रखें? तो एम अगर ग्रेटर देन वन है तो एम कुछ भी हो सकता है, बहुत बड़ी वैल्यू भी हो सकती है। तो आप एक पॉइंट के बाद बहुत दूर तो कोई coordinate नहीं चूज करोगे ना, नियरेस्ट ही चूज करोगे। तो अगर ये बहुत बड़ी वैल्यू है तो उसको छोटा करने के लिए आप वन बाय एम ऐड कर रहे हो, ऐसा याद करेंगे तरीका, ठीक है। तो ग्रेटर देन अगर वन है तो कितना ग्रेटर है मान नहीं पता, तो हम वन बाय एम ऐड कर रहे हैं ताकि वो क्वांटिटी छोटी जाए। प्रूफ बताऊंगा तो आपको आपने समझ आएगा क्यों ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो एक्सपी में हमने क्या ऐड कर दिया, वन बाय एम। तो आप ऐसा लॉजिकली भी याद कर सकते हो कि अगर मैं एक्सपी में एम ऐड करता था और एम अगर ग्रेटर देन वन है तो बहुत बड़ी वैल्यू होती तो अगला पॉइंट बहुत दूर मिलता था, तो आप लाइन को रिप्रेजेंट ही नहीं कर पाते थे, बहुत गैप दिख दिख जाता था पिक्सल के बीच में, राइट। तो इस तरह आप याद कर सकते हो। और लेस देन अगर वन है तो डायरेक्टली एम ऐड कर देना किसमें, लेकिन वाई पी में, ठीक है। तो याद करने का तरीका देखो इसमें ये इतना आसान है, एक बार एक केस चूज हो गया ना, फिर आपको यही चीज बार बार दोहरानी, मतलब ये दोहराते जाना है दोहराते जाना है जब तक आप नंबर ऑफ स्टेप्स ये दोनों में से जो भी आपने चूज किया था उसके इक्वल ना हो जाए और या आप फाइनल पॉइंट पे पहुंचना जाए। तो एक एग्जांपल के जरिए समझाऊं तो आपको ये पूरा दिमाग में बैठ जाएगा, बहुत ईजी है। देखो यहाँ पर हमें दोस्तों जो है शुरू करना है फाइव कॉमा सिक्स से और पहुंचना है एट कॉमा ट्वेल्व पे। तो पहले मैंने डेल्टा एक्स कंप्यूट किया, मतलब x-coordinate का डिफरेंस एट माइनस फाइव तो थ्री आया। फिर डेल्टा वाई कंप्यूट किया, y-coordinate का डिफरेंस ट्वेल्व माइनस सिक्स सिक्स आया। दोनों में बड़ा कौन है सिक्स, तो नंबर ऑफ स्टेप्स कितने लगेंगे, सिक्स लगेंगे, ओके। और यहाँ पे m कंप्यूट कर दिया delta y by delta x, जिसका आंसर टू आया। तो m की वैल्यू इज ग्रेटर देन वन, तो ग्रेटर देन वन मतलब लास्ट वाला केस हो गया, थर्ड केस। अब आपको थर्ड केस से शुरू करके तब तक रिपीट करना है जब तक आप लास्ट पॉइंट पे पहुंचना जाए। तो याद रखो आपको पहुंचना कहाँ था, एट कॉमा ट्वेल्व तक पहुंचना था। तो देखो मैं फाइव कॉमा सिक्स से मैंने शुरू किया, यहाँ पे मैं वापस से ऊपर से लेके जाता हूँ आपको एट कॉमा ट्वेल्व पे पहुंचना है, ठीक है। तो आपने फाइव कॉमा सिक्स से शुरू किया, आप देखो बहुत ईजी है, आप एक बार समझ लिए। आप इस पे राउंड ऑफ पे पहले ध्यान मत दो, पहले हम ये दो टेबल पूरा कंप्लीट कर लेंगे कॉलम्स, ठीक है। तो फाइव कॉमा सिक्स से शुरू कर रहे हैं, तो ये इटरेशन नंबर वन है। तो अगला पॉइंट क्या हम चूज करेंगे, तो देखो m अगर ग्रेटर देन वन है तो आपको याद है ग्रेटर देन वन के केस में हम xp में क्या ऐड करते थे, वन बाय एम ऐड करते थे, और yp में सिंपली वन ऐड करते थे, ठीक है। और नंबर ऑफ इटरेशन जैसे मैंने यहाँ पे बताया डेल्टा वाई के बराबर यानी सिक्स। तो देखो yp में हमेशा वन ऐड होते जाएगा, तो आपने यहाँ पे सिक्स लिखा है तो उसमें एक ऐड कर दो तो क्या मिल जाएगा आपको, सेवन। अब ऐसा आप छह बार करो, छह इटरेशन है ना, तो सात, उसमें फिर एक और ऐड करो आठ, फिर एक और ऐड करो नौ, फिर एक और ऐड करो दस, फिर एक और ऐड करो ग्यारह, एक और ऐड करो बारह, क्योंकि छह इटरेशन तो करना ही है ना। ये दोस्तों होते जाएगा, ठीक है। इसका ये राउंड ऑफ से कोई मतलब नहीं है, क्या प्रोजेक्ट करने वाले उसका इससे कोई मतलब नहीं है फिलहाल अभी। मतलब अगला इटरेशन प्रीवियस इटरेशन में, मतलब मैंने कहने का मतलब है कि जो पॉइंट हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं, राउंड ऑफ कर रहे हैं, वो अगले इटरेशन में काम नहीं आ रहा है, ये मैं कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। इसलिए ये इंडिपेंडेंट कॉलम है, इसको हम बाद में बनाएंगे। इसी प्रकार दोस्तों एक्सपी में हमें वन बाय एम ऐड करना है, तो एम की वैल्यू क्या आई थी, टू आई थी, तो वन बाय एम क्या होगा, वन बाय टू यानी पॉइंट फाइव। तो फाइव में अगर आप पॉइंट फाइव ऐड करोगे तो क्या मिलेगा, फाइव पॉइंट फाइव, राइट। अब आपको क्या करना है, छह इटरेशन करने हैं ना, तो हर बार आप पॉइंट फाइव ऐड करते जाओ तो सिक्स मिलेगा, फिर पॉइंट फाइव ऐड करते जाओ सिक्स पॉइंट फाइव मिलेगा, फिर पॉइंट फाइव ऐड करो सेवन मिलेगा, फिर पॉइंट फाइव, फिर पॉइंट फाइव, समझ गए। तो ये दो कॉलम रेडी हो गया। फिर आपको क्या करना है कि इसका राउंड ऑफ करना है, वो आप यहाँ पे डिस्प्ले पे दिखाओगे। तो मतलब इटरेशंस कितने होंगे उसकी वैल्यू इंडिपेंडेंट ऑफ ये है। तो 5.5 का राउंड ऑफ करोगे तो 6 आएगा और ये 7 तो 7 रहेगा। तो ये राउंड ऑफ में एज इट इज रहेगा क्योंकि वो इंटीजर है। और यहाँ पे 6.5 क्या हो गया, 7 हो गया, ये 6 था तो 6 ही रहा, 7 7 6 7.5 8 8 8, तो बस हो गया। इन पॉइंट्स को आप जो है, जैसे मैंने ब्रेसेनहेम्स में आपको बताया था कि कैसे हम प्लॉट करते हैं स्केलिंग करके, तो मुझे लग रहा है आपको याद होगा। तो यहाँ पे हमें जो है शुरू करना है दोस्तों। अगर आपको पॉइंट ऊपर में दिखाऊं, फाइव कॉमा कितना था, six, five comma five comma six से शुरू करके हमें एट कॉमा ट्वेल्व तक शायद जाना था ना, ऐसा कुछ, राइट। तो देखो पांच के बाद आठ तक पहुंचना है, मतलब तीन, तो यहाँ पे मैंने दो दो का गैप लिया हुआ है, दो फिर ये चार फिर छह फिर आठ, ठीक है। तो पहला फाइव कॉमा सिक्स है, तो छह और आठ के बीच में सिक्स आएगा, तो छह यहाँ पे सात आ जाएगा, राइट। सो अगर आप देखेंगे तो ये देखो ये ये यहाँ पर जो है शुरू हो रहा है, ये x-coordinate है, राइट। सो शायद यहाँ पर एक पॉइंट मैंने एक मिनट में चेक कर लूँ कि स्टार्टिंग पॉइंट क्या था। एक पॉइंट यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम मिस हो गया है, सिक्स कॉमा सेवन से डायरेक्टली स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। फाइव कॉमा सिक्स आपको दिखाना है जो यहाँ पे प्लॉट नहीं किया गया, दैट इज ओके। तो जैसे पहला पॉइंट है सिक्स कॉमा सेवन, तो यहाँ पे पहले सिक्स कॉमा सेवन प्लॉट किया गया है, तो दिस इज सिक्स और यहाँ पे कहीं सेवन होगा, तो ये सिक्स कॉमा सेवन है। उसके बाद अगला पॉइंट ये है सिक्स कॉमा एट शायद से, तो दो दो का मैंने लिया, आप एक एक का लेकर भी यहाँ पे पूरा दिखा सकते हैं। तो एक पॉइंट इसमें मिसिंग है which is starting five comma six, आपको यहाँ पे दिखा देना है फाइव होगा और यहाँ पर जो है दोस्तों सिक्स होगा, तो यहाँ से ऐसे शुरू होगा, ठीक है। तो ये थोड़ा जिगजैग ज्यादा बन रहा है और यही DDA में होता है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे इसका ड्रॉबैक वगैरह में। तो मुझे लग रहा है आपको वर्किंग अच्छे समझे। देखो तीनों केस इसमें मैंने कवर किए हैं। अगले प्रॉब्लम में देखो फाइव कॉमा सिक्स से शुरू करना है, थर्टीन कॉमा टेन पे पहुंचना है। डेल्टा एक्स निकाला गया, x-coordinate का सब्ट्रैक्शन एट आया, डेल्टा वाई निकाला गया, y-coordinate का सब्ट्रैक्शन फोर आया, दोनों में कौन बड़ा है, एट बड़ा है, तो आठ स्टेप्स लगेंगे। एम निकाला गया delta y by delta x कितना है, जीरो पॉइंट फाइव जीरो, मतलब m is less than one, तो ये केस नंबर वन हो गया। केस नंबर वन याद है क्या था, एक्स में एम ऐड करना है। तो देखो टेबल बना देना आपको, फाइव कॉमा सिक्स से शुरू करना है और एम की वैल्यू यहाँ पे दोस्तों जीरो पॉइंट फाइव आया है। तो इसमें याद है एल्गोरिथम क्या था, अगर एम लेस देन वन हो तो एक्स के अंदर हम एम ऐड करेंगे और वाई के अंदर हम वन ऐड करेंगे। तो सिंपली सिक्स में आप वन, सॉरी शायद मैंने उल्टा बोल दिया मैंने, I am sorry for that, यहाँ पे मैंने रिवर्स बोल दिया। हम y के अंदर दोस्तों uh, जो है वो ऐड करेंगे m और x के अंदर ऐड करेंगे वन, ओके ये है, I am sorry for that अगर मैंने उल्टा बोला हो तो। तो यहाँ पे देखो फाइव है तो सीधा वन ऐड कर देना सिक्स, तो ऐसा हमें आठ बार करना है, ऊपर मैंने बताया एट इटरेशन है। तो देखो छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, आठ बार कर दिया। फिर सिक्स में हमें क्या ऐड कर, यहाँ पे y में क्या ऐड करना है, m ऐड करना है विच इज पॉइंट फाइव। तो आप आठ बार ऐड करो तो सिक्स में एक बार ऐड करो, यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव, तो ऐसे करते जाओ आप, ठीक है, आठ इटरेशन टोटल।
तो यहाँ पे जो भी वैल्यू आई उसको यहाँ पे राउंड ऑफ कर दो, तो सिक्स, ये जो इंटीजर है उसका राउंड ऑफ कुछ नहीं होगा, वही होगा, बट 6.5 का 7 हो गया, 7.5 का 8 हो गया, जैसे पिछली बार हुआ था, बस हो गया। अब इन पॉइंट्स को प्लॉट कर दो, तो सिंपल सा है DDA algorithm. और अगर दोस्तों आपकी m की वैल्यू इक्वल टू 1 हो जाती है, जो मैंने यहाँ पे थर्ड केस में बताया हुआ है, यहाँ पर देखो m इक्वल टू 1 आएगा, तो इस केस में आप x और y दोनों में 1 1 ऐड करते आओगे, तो ये तो सबसे इजी होगा अगर आपको 1 मिल जाता है। तो जैसे यहाँ पे देखो 1 और 7 था, तो दोनों में 1 1 ऐड कर दिया, 2 और 8 हो गया, और इसका राउंड ऑफ वही रहेगा, सेम ही होगा, चेंज होगा ही नहीं, क्योंकि 1 1 ऐड कर रहे हो तो फ्रैक्शनल तो होगा नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे टोटल नंबर इटरेशन 10 है, क्योंकि सब ग्रेटेस्ट यहाँ पर delta x delta y same है, which is equal to 10। तो आपको 10 बार ऐड करना है, y में भी और x में भी 1 1, तो सब में देखो 1 1 ऐड करते गए, और यहाँ पे राउंड ऑफ की वैल्यू यही होगी क्योंकि इसमें फ्रैक्शनल वैल्यू ऐड नहीं हो रही है। फ्रैक्शनल तब आएगा जब m ऐड होगा y में या 1 बाय एम ऐड होगा x में। आर यू गेटिंग? तो मुझे लग रहा है अच्छे समझ आया, इतना सिंपल है DDA algorithm. तो इसके साथ दोस्तों ये लेक्चर मैं एंड करना चाहूंगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जिसमें हम DDA algorithm के प्रूफ को देखेंगे डिटेल्ड में। आर यू गेटिंग? इसमें डिसएडवांटेज भी मैंने लिख रखा है, लेकिन प्रूफ समझ लो, उसके बाद दोनों को कंपेयर कर सकते हो DDA और ब्रेसनहम्स को, और फिर इसके डिसएडवांटेज को आप पढ़ सकते हो। मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, अगली वीडियो में हम प्रूफ देखेंगे। Okay, thank you so much, और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।